अब बारी आती है इनमें एक्सक्रीशन की। अब क्योंकि वर्टिब्रेट हैं, सो एक्सक्रीशन के लिए किडनीज पाई जाएंगी। फिशेस में जो किडनी थी उसे हमने मीजोनेफ्रिक किडनी कहा, और मैंने कहा कि भाई एक्सक्रीशन जब हम चैप्टर पढ़ेंगे ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम तो वहां पर मैं आपको टाइप्स ऑफ किडनी समझाऊंगी। यहां पर आपको सिर्फ याद रखना है मीजो एंड मेटानेफ्रिक किडनी को, राइट। तो इनमें भी a pair of mesonephric kidney पाई जाएगी, राइट। ये जो मीजोनेफ्रिक किडनी है ये पाई जाती है सभी एन एमनियोट्स में। एन मतलब एब्सेंट, एमनियोटा मतलब जिसके अंडों में एमनियोटिक फ्लूइड नहीं है। रेप्टाइल्स में ज्यादा क्लियर हो जाएगा ये। और भाई जिनको अंडे ही पानी में देने हैं तो उनका लार्वा आसपास ऐसे एनवायरनमेंट में ऑलरेडी है जिसमें खूब सारा फ्लूइड है, तो एग के अंदर बहुत सारा फ्लूइड और प्रेजेंट हो उसकी जरूरत है ही नहीं। तो फिशेज एंड एम्फीबियंस जो कि अंडे पानी में देते हैं उनमें एमनियोटिक फ्लूइड नहीं पाया जाता, राइट। सो उन्हें रखा गया कौन से ग्रुप में? The group Anamniota. मैं लिख सकती हूं eggs devoid of amniotic fluid, right? और एग्जाम्पल कौन कौन है इसके? Fishes and amphibians. Is that clear? जो डक्ट है इनका एक्सक्रीटरी डक्ट, ये भी खुलेगा इनटू क्लोएका, यानी अलग से कोई यूरिनरी पैसेज इनके पास नहीं है। किस चीज का ये एक्सक्रीशन करेंगे? यूजुअली दीज आर यूरियोटेलिक। जो टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स या लैंड फॉर्म्स हैं या टेललेस एम्फीबियंस जो हैं, अब ऑब्वियसली बात है टेललेस एम्फीबियंस वही होंगे जो कि पूरा टाइम, ज्यादातर टाइम लैंड पर बिताएंगे, जैसे फ्रॉग्स, राइट। सो उनमें यूरियोटेलिक टाइप ऑफ एक्सक्रीशन देखने को मिलेगा।
वहीं पर अमोनोटेलिज्म किस में मिलेगा? Ammonotelism is found in aquatic और we can write tailed amphibians. Is that clear till this part, right? आगे बढ़ लेते हैं। हम पढ़ चुके हैं digestive system, respiratory system, circulatory system, excretory system. अब बारी आई इनके स्केलेटन की। हम पढ़ चुके हैं स्केलेटन दो टाइप का होता है, एक्सोस्केलेटन एंड एंडोस्केलेटन, राइट? अ, क्योंकि ये पहले ऐसे एनिमल्स थे जो कि पानी के साथ साथ ज़मीन पर भी रह पाते थे, तो इन्हें डुअल लाइफ मेंटेन करनी थी, कंप्लीटली अपने आप को लैंड के लिए अडेप्ट नहीं करना था, राइट? सो इस वजह से इन्होंने अपने ऊपर कोई बहुत सूखी, अ, स्किन या स्केल्स का डेवलपमेंट नहीं कर पाई। ये, ये दिखाते हैं, ये इनके पास जो एक्सोस्केलेटन है that is usually absent, I mean that is absent, क्योंकि ये हैं स्केल लेस, एक साथ ही लिख देना चाहिए था, दीज आर स्केल लेस, इनके पास स्केल नहीं है। एंड जो इनकी फिंगर्स या टोज हैं, जो इनके हाथ पैरों की उंगलियां हैं, उनके ऊपर नाखून या पंजे भी नहीं पाए जाते, राइट? वहीं हम इनके एंडोस्केलेटन की बात करें तो इनका जो वर्टिब्रल कॉलम, रीढ़ की हड्डी है, so their vertebral column is bony, पर इनका जो क्रेनियम यानी इनकी जो खोपड़ी है दैट इज कार्टिलेजिनस, यानी उसके ऊपर कार्टिलेज प्रेजेंट है। ऐसा क्यों? ताकि इनकी खोपड़ी जो है वो रिलेटिवली हल्की रहे, right? So it's again an adaptation. इसको ऐसे याद कर सकते हो कि भाई इनकी खोपड़ी हल्की होनी चाहिए खोपड़ी, क्योंकि अगर ये भारी हुई तो ठाक से टूट जाएगी जैसे ये कूदेंगे। साथ ही साथ इनकी जो खोपड़ी है, भले ही वो कार्टिलेज से बनी हुई है, पर उसमें ऐसे पीछे की तरफ, जैसे हमारी जो खोपड़ी है इसके पास में हमारी जो स्कल है इसके पीछे की तरफ को दो उभार होते हैं, जिनकी मदद से ये हमारी रीढ़ की हड्डी, पहली जो वर्टिब्रल बोन है उसके साथ में ये आसानी से जुड़ा हुआ है। यूजुअली मोनोकॉन्डाइलिक मतलब सिंगल उभार मिलता है, पर इनके पास स्ट्रेंथ के लिए, क्योंकि इन्हें जंप करना है ना, सो इनके पास डाइकॉन्डाइलिक स्कल मिलेगा।
So let's study about dicondylic skull. इसका मतलब होता है skull with two condyles for attachment with first cervical vertebra, गर्दन वाले वर्टिब्रा से जुड़ने के लिए। इसका एग्जाम्पल है केवल Amphibia एंड इसके अलावा मेमेलिया। बाकी सब में मोनोकॉन्डाइलिक स्कल ही देखने को मिलेगा। लास्ट टाइम जब स्टेट पीएमटीज कंडक्ट की गई थी तो उनमें ये क्वेश्चन बड़ा ही फेवरेट हुआ करता था। Is that right till this part? Please note it down. अब बचा इनका लोकोमोशन, इनका nervous system and reproduction, right? तो पहले पढ़ लेते हैं इनके लोकोमोशन के बारे में। अब बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है कि जो लैंड एनिमल्स हैं उनके पास पूंछ नहीं होती, लार्वा और जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो अपना टेल भी यूज करते हैं, राइट। इसके अलावा इनके पास, इनको Tetrapoda में रखा गया है, तो इसका मतलब दो पेयर हाथ पैरों के या लिम्स के तो होंगे ही होंगे। जो इनके आगे वाले पैर हैं यानी जो फोर लिम्स हैं वो होते हैं टेट्राडेक्टाइलस, यानी उनमें केवल चार उंगलियां प्रेजेंट हैं, राइट। वहीं पर जो हाइंड लिम्स हैं उनमें पांच उंगलियां मिलेंगी। That means they have five digits, so they are called penta. Penta यानी पांच, dactylus that means with fingers. Is that clear till this part? इसके अलावा लार्वा एंड Aquatic forms have tail. और एक साथ ही बड़ी ज़रूरी चीज़ है, अगर आपने कभी ध्यान दिया हो तो जो फ्रॉग होता है उसकी उंगलियों के बीच में ऐसे वेब्स बने होते हैं ताकि वो जो पानी में पहुंचे तो उनके जरिए वो पानी को धकेल भी सके, अदरवाइज उंगलियों से पानी को इतना आसानी से नहीं धकेला जा सकता, right. So fingers have webbing, ये भी एक अडेप्टेशन है। Is that clear till this part? आगे चलते हैं। नेक्स्ट uh, बारी आई इनके नर्वस सिस्टम की। जैसा कि कहा था सारे वर्टिब्रेट्स में दस जोड़ी क्रेनियल नर्व्स जब तक कि रेप्टाइल्स नहीं आए, जब तक कि वो कंप्लीटली लैंड एनिमल्स नहीं बने, राइट। तो इनके पास भी ten pairs of cranial nerves are present, right. Sensory system nervous system का ही एक पार्ट है, तो उसे भी यहीं पढ़ लेते हैं। यानी सेंसरी जो ऑर्गन्स हैं वो कौन-कौन से होंगे। इनके पास हैं एक जोड़ी आंखें, they have one pair of eyes, पर इनकी आंखों की एक स्पेशलिटी है। इनकी आंखों पर पहली बार ऐसे मूवेबल लिड्स आ गई थी जिन्हें निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन कहा गया, जो आंखों को साफ रखती थी। So they have nictitating membrane. इसके अलावा सूंघने के लिए इनके पास नाक है जिसमें दो छेद या दो नॉस्ट्रल्स हैं। So they have dirhinus nose. सुनने के लिए सिंपल सा डेवलपमेंट है। साइक्लोस्टोम्स में दो सेमी सर्कुलर कैनाल, फिशेस के अंदर तीन सेमी सर्कुलर कैनाल्स, इनमें अब इंटरनल ईयर से मिडल ईयर का भी डेवलपमेंट हो गया। तो मिडल ईयर का पार्ट होता है ईयर ड्रम, तो इनके पास वो ईयर ड्रम या टिम्पैनम मिलने लगा। एक एक करके स्टेप आगे बढ़ रहा है, पर एक्सटर्नल ईयर इनके पास यानी बाहर जो ये पिन्ना है ये नहीं था। सो देयर टिम्पैनम यानी कान का पर्दा या ear drum represents their ear.
वहीं लार्वा और साथ ही साथ पानी में रहने वाले यानी जो टेल्ड एम्फीबियंस हैं उन्हें पानी की डायरेक्शन का भी तो पता होना चाहिए, तो उनके पास मछलियों की तरह lateral line sense organs present थे, right. So tailed amphibians have lateral line system, right. So locomotion के लिए दो जोड़ी पैर हैं इनके पास, जिनमें से आगे वाले पैरों में चार और पीछे पांच उंगलियां हैं। उंगलियों के बीच में वेबिंग है ताकि ये आसानी से तैर सके, राइट। और, अ, जो तैरने वाले यानी जैसे लार्वा और एक्वेटिक जितने भी एम्फीबियंस हैं उनके पास पूंछ भी प्रेजेंट है, राइट। वहीं, अ, इनके पास दस जोड़ी क्रेनियल नर्व्स हैं, साथ ही साथ देखने के लिए एक जोड़ी आंखें जिनके ऊपर पलकें या निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट है। इनके पास डायराइनस नोज है जो सूंघने में भी मदद करेगा। अ, कान के नाम पर इनके पास मिडल ईयर का टिम्पैनम या ईयर ड्रम प्रेजेंट है। एंड they have, uh, जो लार्वा है उसके पास में या जो एक्वेटिक फॉर्म्स हैं उनके पास लेटरल लाइन सिस्टम भी प्रेजेंट है ताकि पानी की डायरेक्शन और उसकी स्पीड का पता लगा सके। एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करें तो इनके पास मीजोनेफ्रिक किडनी है जो कि बाहर की ओर कहाँ खुलेगी, इनटू क्लोएका। अगर ज़मीन पे रहेंगे तो इनको छुप के रहना पड़ेगा, थोड़ा सा रिलेटिवली छुपे रहते हैं तो इनके पास पानी की थोड़ी सी कमी रहती है। So they are ureotelic, urea का एक्सक्रीशन करेंगे पानी में, वहीं अमोनोटेलिज्म ये प्रेजेंट करते हैं, राइट। सर्कुलेटरी सिस्टम मैं ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ। स्केलेटन की अगर मैं बात करूँ तो इनके पास एक्सोस्केलेटन नहीं पाया जाता, बॉडी पर कोई स्केल नहीं है, बॉडी बिल्कुल सॉफ्ट मॉइस्ट है ताकि आसानी से उसकी स्किन के जरिए ये सांस भी ले सकें, राइट। उंगलियों पर पंजे नहीं हैं, अ, या कह सकते हो नाखून नहीं है, राइट। सो एक्सोस्केलेटन तो नहीं है पर एंडोस्केलेटन है जो कि यूजुअली बोनी होना चाहिए, हड्डी वाला होना चाहिए, क्योंकि इससे पहले जो बोनी फिशेस थी उनके पास भी तो हड्डियों से बना हुआ ढांचा था, पर इनकी खोपड़ी हल्की होनी चाहिए, तो उसके लिए इनका जो क्रेनियम है that is made up of cartilage, ताकि जब ये कूदे तो वो टूट ना जाए। और साथ ही साथ उसे बैलेंस करने के लिए एक उभार से, एक ऐसे कुंदा सा अटका के काम नहीं चलेगा ना, so they need two of the condyles. So yes, they have dicondylic skull just like us, just like mammals. Is that clear till this part? Please note it down. अब बचता है इनका आखिरी सिस्टम जो कि है इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम। वर्टिब्रेट्स है, इसलिए कंपल्सरीली, मतलब यूजुअली वैसे होते ही हैं ज़्यादातर, ये सारे यूनिसेक्सुअल ही होंगे। फर्टिलाइजेशन इनमें देखने को मिलती है एक्सटर्नल टाइप, यानी मेल और फीमेल दोनों आसपास प्रेजेंट होंगे पानी में, जहां पर मेल एंड फीमेल दोनों के गैमीट्स पानी में छोड़ दिए जाएंगे, वो वहीं फर्टिलाइज होंगे, राइट। ये अंडे देते हैं, that means these are oviparous, और यूजुअली इनमें इनडायरेक्ट टाइप ऑफ डेवलपमेंट देखने को मिलता है। So they can have direct और इनडायरेक्ट टाइप ऑफ डेवलपमेंट। वैसे तो ज़्यादातर में इनडायरेक्ट ही मिलता है, so I am writing they show indirect type of development, right? Let's take examples of larva. पहला एग्जाम्पल है टेडपोल, जो कि फ्रॉग का लार्वा है, and the other example is axolotl, which is larva of salamander. Is that clear till this part? Examples पढ़ लेते हैं इनके कुछ। फ्रॉग से ही शुरुआत करते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है राना टिग्रीना, यानी जो कॉमन फ्रॉग हमें देखने को मिलता है, जिसे हम टाइगर फ्रॉग भी कह सकते हैं, right. Next example is Hyla, जो कि पेड़ों पर पाया जाने वाला फ्रॉग है, so we call it tree frog, right. Next example is Bufo Rana. Bufo Rana वो, अ, एक ऐसा एनिमल है जिसके, अ, बॉडी के ऊपर कुछ पॉइजनस ग्लैंड्स भी पाए जाते हैं। It is called, common name is toad frog. और इसमें अंतर क्या है, इसके पास होते हैं poison glands on its skin.
राइट? पेन थोड़ा लाइट हो जाता है, that's why I have to hold it like this. Next example, next example is Ichthyophis. ये काफी हद तक ऐसे स्नेक जैसी बॉडी होती है ऑलमोस्ट इसकी, इसके हाथ पैर नहीं पाए जाते, इसलिए इसको बोलते हैं लिम्बलेस एम्फीबियन या ब्लाइंड वर्म। पुराना नाम इसका सिसिलियन था, बट हम दो ही नाम याद रखेंगे, ब्लाइंड वर्म या limbless amphibian. Next example is Necturus, that is mud puppy. Salamandra, काफी हद तक छिपकली जैसा दिखने वाला, कॉमन नेम इज सैलामेंडर। एम्बाइस्टोमा यानी टाइगर सैलामेंडर। कुछ एग्जाम्पल ऐसे भी हैं जो कि मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रही, आगे मैं बताने वाली हूँ एम्फीबियंस के स्पेशल कैरेक्टर्स जहां पर हम उनके बारे में बात करेंगे। Please note it down till this part. Amphibians के कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं जिन पर रिपीटेडली क्वेश्चन आते रहे हैं, so let's study about them. क्या क्या है इनके स्पेशल कैरेक्टर्स? हमने पढ़ा ना कि इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, लार्वल फॉर्म्स प्रेजेंट हैं। सो जो इनका लार्वा है वो मेटामॉर्फोसिस दिखाएगा, राइट? और इस मेटामॉर्फोसिस में मदद करता है इनको जो थायराइड का होमोलोगस ऑर्गन हमने पढ़ा था यूरोकॉर्डेटा में, सेम वैसा ही ऑर्गन यानी एंडोस्टाइल इनमें भी पाया जाएगा। मेटामॉर्फोसिस शो करेगा by action of Endostyle which is homologous to thyroid and secretes thyroxine hormone by utilizing iodine present in water. तो पानी का आयोडीन ये यूज करेगा और उसे थायरॉक्सिन हार्मोन क्रिएट करेगा और इससे ये मेटामॉर्फोसिस करेंगे, यानी लार्वा धीरे-धीरे एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। कई बार ऐसा नहीं हो पाता, कई बार होती है नियोटेनी। नियोटेनी का मतलब होता है retention of larval characters in adults, यानी एडल्ट तो बन गया, साइज में तो बड़ा हो गया, पर अभी भी लार्वा जैसा ही दिखाई देगा एडल्ट। इसे बोला जाता है नियोटेनी। ये दो कारणों से हो सकती है। कई में तो बॉडी में नॉर्मली ही ऐसा पाया जाता है, सो इट इज फिजियोलॉजिकल, और कई बार प्रॉब्लम की वजह से यानी पैथोलॉजिकल भी हो सकती है। अब सबसे पहले तो हम प्रॉब्लम देखें किस कारण हो गया। देखो, थायराइड का अगर हम एंटी कोई सब्सटेंस अगर पानी में डाल दें तो थायरॉक्सिन निकलना बंद हो जाएगा, मतलब एंटी थायराइड सब्सटेंस अगर डाल दिया तो ये जो एंडोस्टाइल काम कर रहा था फॉर थायरॉक्सिन सिक्रीशन वो काम करना बंद कर देगा और उसकी वजह से मेटामॉर्फोसिस रुक जाएगा। So first one is presence of anti thyroid anti thyroid substance like thiourea, thiocyanate, etc. in water. Question पूछा जाता है कई बार कि एक फ्रॉग है जो कि लार्वा से सीधा बड़ा सा लार्वा बन गया, मतलब एक टेडपोल था जो कि साइज में तो ग्रो कर गया बट वो एडल्ट में कन्वर्ट नहीं हुआ, तो क्या हुआ होगा? पानी के अंदर थायोयूरिया या थायोसाइनेट जैसे anti thyroid substance definitely present होंगे, राइट? वहीं पर फिजियोलॉजिकली यानी बॉडी में नॉर्मली ही ऐसा पाया जाता है। एग्जाम्पल है इसका सेलामेंडर का लार्वा, जो कि नॉर्मली ही नियोटेनी प्रेजेंट कर सकता है। सो इट इज एक्सोलोटल है, राइट। तो ऐसा नहीं है कि सेलामेंडर का ये जो लार्वा है जो कि एडल्टहुड तक भी लार्वा जैसा ही दिख रहा है, मतलब एडल्ट तो बन गया, यानी इसकी बॉडी के अंदर गोनैड्स तो डेवलप हो गए, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स तो डेवलप हो गए, पर बॉडी के बाकी ऑर्गन्स जो थे वो वैसे के वैसे हैं। तो इसमें क्या होता है कि ये जो एक्सोलोटल जो कि नियोटेनी दिखा रहा है, मतलब अडल्ट तो बन गया है पर लार्वा जैसा ही दिख रहा है, वो बहुत ही स्पेशल टाइप का लार्वा एडल्ट होता है, उसमें शक्ल सूरत लार्वा जैसी होती है, but reproductive organs well developed होते हैं, और ऐसे केस में वो दिखाता है रिप्रोडक्शन। तो देखने में तो ऐसा लगेगा ना कि एडल्ट रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा, लार्वा ही कर रहा है, क्योंकि वो लार्वा का जैसा ही तो एडल्ट दिख रहा है, राइट। सो इसे कहा जाता है पीडो यानी बच्चा, जेनेसिस यानी रिप्रोडक्शन, यानी जहां पर लार्वा ही रिप्रोडक्शन करना शुरू कर दे। So where larva shows sexual maturity and reproduction. तो इसका एग्जाम्पल वही होगा जो कि फिजियोलॉजिकली नियोटेनी शो कर सकता है, यानी example is axolotl. Is that clear? वही एम्फीबियंस में पहली बार डेवलप हुई पेरेंटल केयर, यानी माँ-बाप अपने बच्चों से प्यार करने लगे। ऐसा इससे पहले हमें सिर्फ हिप्पोकैम्पस यानी सी हॉर्स में देखने को मिला था। अब पेरेंटल केयर कैसे दिखाई देगी? बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इसके। सबसे पहला एग्जाम्पल हम ले लेते हैं ब्लाइंड वर्म यानी इक्थियोफिस। इक्थियोफिस में क्या होता है, जो फीमेल होती है वो अपने आप को लपेट लेती है अंडों के आसपास जब तक उसमें से बच्चे नहीं आ जाते। So it wraps herself around eggs, right, till they hatch. Next example is Pipa, that is Suriname toad. इस टोड की क्या स्पेशलिटी है? जो फीमेल्स होती हैं उनके बॉडी के ऊपर के हिस्से में छोटे-छोटे पिट्स होते हैं जिनमें लार्वा मैच्योरिटी तक रहता है, right. So we can write body surface has pits for larvae, right? Till they mature, they'll be staying here. Last example is Alytes, जिसे हम बोलते हैं मिडवाइफ टोड। जो मिडवाइफ टोड है इसमें मेल करता है parental care, just like hippocampus. So जो मिडवाइफ टोड है इसमें क्या होगा, मेल जो है वो कैरी करेगा eggs in special pits on back जब तक उनमें से बच्चे ना निकल आए। That means till they hatch. Is that clear? तो स्पेशल कैरेक्टर्स क्या है? पहली बात तो लार्वा मेटामॉर्फोसिस दिखाएगा, जिसमें मदद करता है एंडोस्टाइल नाम का ऑर्गन, जो कि ठीक हमारे थायराइड की तरह काम करेगा, यानी पानी में प्रेजेंट आयोडीन का यूज करते हुए थायरॉक्सिन हार्मोन क्रिएट करेगा, जो कि मेटाबॉलिक हार्मोन है। अगर ये हार्मोन किसी कारण से ना बन पाए, एंटी थायराइड सब्सटेंस अगर प्रेजेंट है, तो ऐसे केस में कुछ जो लार्वा होते हैं, जैसे टेडपोल जो फ्रॉग का है, वो मेटामॉर्फोसिस शो नहीं कर पाता और, अ, केवल साइज में इंक्रीज करता जाएगा, यानी एडल्ट भी बिल्कुल लार्वा जैसा ही दिखाई देगा, यानी टेडपोल से जाइंट टेडपोल बन जाएगा। It will not be converted into a normal adult. This type, uh, of character is called neoteny. Neoteny axolotl में नॉर्मली मिलती है, वहां पर थायराइड हार्मोन का कोई असर नहीं है। यहाँ पर कई बार जो लार्वा है उसके कैरेक्टर्स एडल्टहुड तक बने रहते हैं, और ऐसा जो लार्वा है वो एडल्ट में तो कन्वर्ट हो गया, यानी उसकी शक्ल सूरत तो एडल्ट जै-, सॉरी लार्वा जैसी है, पर साइज में तो एडल्ट जैसा हो गया। तो बाकी सारे कैरेक्टर्स यानी सोमैटिक जो कैरेक्टर्स हैं वो तो सारे के सारे लार्वा जैसे हैं, बट रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स इसके मैच्योर हो जाते हैं। इसे कहा जाता है लार्वा में सेक्सुअल मैच्योरिटी का आना या उनके द्वारा रिप्रोडक्शन दिखाया जाना, जिसे हम बोलते हैं paedogenesis. And last and most important character Amphibia, वो पहली क्लास थी जिसमें पेरेंटल केयर देखने को मिली। जैसे इक्थियोफिस है, इसमें फीमेल अपने आप को एग्स के अराउंड रैप कर लेगी। पीपा यानी सूरीनाम टोड अपने पिट्स के अंदर लार्वा को कैरी करेगी जब तक कि वो मैच्योर ना हो जाएं। एलाइटीज यानी मिडवाइफ टोड जो है, इसमें मेल अपनी बॉडी पर कैरी करता है अंडों को स्पेशल पिट्स के अंदर till the time they hatch. So that was all about class Amphibia. Uh, in the next class, we'll be starting off with class Reptilia. That's all for the class today. Thank you so much.